Students, welcome to Sagar English Classes. Sagar English Classes में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखेंगे preparation for the exam paper. एक एग्ज़ाम पेपर जो आपको इंग्लिश में मिलता है और ख़ासकर उसके हम Grammar section के बारे में ही बात करेंगे। कैसे हम अपने Grammar section को सॉल्व करेंगे, कैसे किस प्रकार से क्वेश्चंस आएँगे और कैसे हमें उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ को सीखेंगे कि Grammar section जो भी हमारा board exam में आएगा वो किस प्रकार से क्वेश्चन अरेंज किए गए होंगे, कैसे हमें उन क्वेश्चंस को आंसर देना है। तो अपने इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक ज़रूर किया करें। किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट भी करें। तो चलिए अब हम समय वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि ये हमारा एक क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम पेपर है और ऐसे ही ये समझ लीजिए कि एक सैंपल पेपर है, ऐसा ही पेपर सेम इसी आर्डर में क्वेश्चंस आपको बोर्ड में मिलेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका जो होगा वो क्या है, देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि read the following passage carefully and answer the questions given below. यानी इस पैसेज को आपको केयरफुली रीड करना, पहले इसको अच्छे से पढ़ लेना है एंड then answer देना है उन क्वेश्चंस के जो गिवन बेलो, इस, अ, पैसेज के लास्ट में जो क्वेश्चंस आपको दिए जाएँगे, है ना, उन क्वेश्चंस के आंसर आपको राइट करने पड़ेंगे। तो at first we have to read the passage. पहले हमें इस पैसेज को रीड करना है अच्छे से। क्या देखिए, poverty is the state of being poor. Poverty means जो निर्धनता है, गरीबी है, ये क्या है, is the state of being poor, ये गरीब होने की स्थिति है। स्टेट मतलब स्थिति है। अब किस चीज़ की स्थिति है, बीइंग पुअर। बीइंग पुअर मतलब गरीब होना, यानी जो निर्धनता है, पॉवर्टी है, ये क्या है, गरीब होने की स्थिति ही निर्धनता कहलाती है। We find around us hundreds of people who are unable to afford the minimum necessities of life. We find hundreds of people, हमें सैकड़ों लोग ऐसे मिलते हैं, अराउंड अस अपने आसपास, हमें अपने आसपास सैकड़ों लोग ऐसे देखने को मिलते हैं, who are unable to afford the necessity, minimum necessities of life, जो असमर्थ होते हैं, अनेबल होते हैं। अफोर्ड मीन्स होता है खरीद पाने में या अपने लिए उपलब्ध करा पाना।
मिनिमम नेसेसिटीज़, कम से कम ज़रूरतें ऑफ लाइफ, जीवन की, अपने जीवन की कम से कम ज़रूरतें पूरी कर पाते हैं या पूरी कर पाने के लिए वो किसी चीज़ को परचेज कर पाते हैं। ऐसे सैकड़ों लोग हमको अपने आस पड़ोस में मिल जाते हैं। They face many problems to get the food of one time in a day. They face many problems, उनको बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। टू गेट फूड, भोजन पाने के लिए, one time in a day, एक दिन में एक बार का भोजन पाने में भी उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। They lead a miserable life, उनका जो जीवन होता है बड़ा ही माइजरेबल, दयनीय होता है। लीड का मतलब होता है बिताना पड़ता है, उन्हें अपना जीवन बड़ा ही दयनीय जीवन बिताना पड़ता है। Hunger and poverty force them to become shameless and they adopt evil practices to face their circumstances. बोला गया है क्या, हंगर एंड पॉवर्टी, जो भूख है और निर्धनता है, ये चीज़ें फोर्स कर देती हैं, उनको मजबूर कर देती हैं टू बिकम सेमलेस। सेमलेस मतलब निर्लज्ज होने पर, है ना, लज्जाहीन होने पर मजबूर कर देती हैं। And they adopt evil practices, और वे गलत आदतें अपना लेते हैं। टू फेस this circumstances, इन परिस्थितियों को फेस करने के लिए, सामना करने के लिए वे गलत तरीके, गलत आदतें अपना लेते हैं। It is poverty, ये निर्धनता ही है, गरीबी ही है, that leads to criminal activities, जो कि हमें लीड करती है, मार्गदर्शित करती है किस चीज़ के लिए, क्रिमिनल एक्टिविटीज़। क्रिमिनल एक्टिविटीज़ का मतलब होता है जुर्म के रास्ते पर ले जाना या गुनाह के वही क्रियाकलापों को करना, है ना, ऐसे रास्तों पर ले जाता है कौन, पॉवर्टी, निर्धनता, गरीबी। और वो कौन सी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हैं, किन एक्टिविटीज़ को करके हम क्रिमिनल बन जाते हैं, लाइक रॉबरी, रॉबरी मतलब डकैती करना, थेफ्ट चोरी करना, मर्डर हत्या करना, किडनैपिंग किसी का अपहरण करना, किसी के बच्चे को चुरा लेना। क्या देखिए, poor fail to get good jobs, जो गरीब लोग हैं वो फेल हो जाते हैं, असफल हो जाते हैं टू गेट गुड जॉब्स, अच्छी नौकरी पाने में। They are forced to adopt dishonest means to earn their livelihood. They are forced, वे मजबूर हो जाते हैं टू अडॉप्ट, अपनाने के लिए, क्या अपनाने के लिए, डिसऑनेस्ट मीन्स, बेईमानी वाले तरीके या बेईमानी वाले धंधे, टू अर्न their livelihood, अपनी आजीविका को कमाने के लिए उनको बेईमानी तक करनी पड़ती है, बेईमानी करने के लिए भी वो मजबूर हो जाते हैं।
Most of them turn criminals, अधिकांश उसमें से ऐसे भी लोग होंगे जो क्या है, टर्न क्रिमिनल, क्रिमिनल भी बन जाते हैं, मुजरिम बन जाते हैं। Most of the criminals are found living in slums and poor colonies. Most of the criminals, अधिकांश जो क्रिमिनल हैं, गुनहगार हैं, आर फाउंड पाए जाते हैं कहाँ, लिविंग इन स्लम्स। स्लम्स का मतलब होता है गंदी बस्तियों में, एंड पुअर कॉलोनीज, गरीब है ना क्षेत्रों में या गरीब आवासों में। इनफैक्ट वास्तव में, poverty compels them for social evils, जो पॉवर्टी है, निर्धनता है, वही कंपेल करती है, मजबूर करती है, देम उन्हें किस चीज़ के लिए, फॉर सोशल एविल, सामाजिक बुराई के लिए निर्धनता ही उन्हें मजबूर करती है। तो स्टूडेंट्स ये तो हमने पैराग्राफ को रीड कर लिया है। अब इसके अकॉर्डिंग आपसे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उनको आपको सही से समझना है and then you have to answer them, फिर उनको आंसर देना है। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन करा है कि what is poverty, poverty क्या है, निर्धनता क्या है, गरीबी क्या है। तो आंसर आपको इसी में मिला है, पैसेज में ही देखो मैंने अभी क्या बताया था पॉवर्टी क्या है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है poverty is the state of being poor. Poverty क्या है, गरीबी क्या है, भाई गरीब होने की स्थिति ही निर्धनता है, पॉवर्टी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो आपको मिल गया। Then हम अब देख लेते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है, what type of life do the poor lead. जो पुअर हैं, गरीब लोग हैं, किस प्रकार का जीवन लीड करते हैं, बिताते हैं। तो अभी मैंने इसको भी पढ़ाया है कि वे कैसा जीवन व्यतीत करते हैं। They lead a miserable life, वे बड़ा ही दयनीय जीवन व्यतीत करते हैं जिनको देख करके किसी को भी दया आ सकती है। Then third question हमारा क्या है, where do most of the criminals are found. अधिकांश क्रिमिनल जो गुनहगार हैं वे वेयर कहाँ, फाइंड मीन्स पाए जा सकते हैं। अधिकांश क्रिमिनल कहाँ पाए जा सकते हैं, मैंने अभी जस्ट लास्ट में बताया है कि most of the criminals are found living in slums and poor colonies, है ना। अधिकांश जो क्रिमिनल हैं, गुनहगार हैं, वो कहाँ, गंदी बस्तियों में या गरीब बस्तियों में पाए जा सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा इसका फोर्थ क्वेश्चन है, what leads the poor to do criminal activities. What leads, कौन सी चीज़ मार्गदर्शित करती है, मजबूर करती है पुअर गरीबों को, टू do criminal activities, यानी गरीब व्यक्ति को कौन सी चीज़ क्रिमिनल एक्टिविटीज़, गुनहगार या गुनहगारी के क्रियाकलापों को करने के लिए मजबूर करती है, वो कौन सी चीज़ है। तो ये भी मैं अभी आपने पढ़ा है कि जो वो चीज़ है वो, वो कौन सी चीज़ है, it leads, है ना, it is poverty, ये गरीबी ही है that leads to criminal activities, जो कि क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करने पर मजबूर करती है। वो कौन-कौन सी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर सकता है इंसान, जैसे रॉबरी है, थेफ्ट है, मर्डर है, किडनैपिंग है, ये सारी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कोई व्यक्ति करने लगता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, where do the poor live. Poor व्यक्ति यानी जो गरीब व्यक्ति हैं वो कहाँ रहते हैं। इसका भी बहुत सीधा सा आंसर आपने अभी इसको पढ़ा भी है। क्या पढ़ा है कि जो गरीब लोग होते हैं वे कहाँ रहते हैं, तो अभी आपने पढ़ा है स्लम्स एंड पुअर कॉलोनीज। जो गरीब लोग हैं वो या तो स्लम्स में रहते हैं, गंदी बस्तियों में, या गरीब बस्तियों में रहते हैं। नेक्स्ट, तो ये तो हमारा पैराग्राफ कंप्लीट हो गया है। पैराग्राफ से अकॉर्डिंग जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हमने सॉल्व कर लिए हैं। अगर हम चाहें उस क्वेश्चन का कि जो गरीब लोग हैं वो कहाँ रहते हैं, तो इसका हम ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं कि many poors live around us, बहुत सारे गरीब हमारे आस पड़ोस में भी रहते हैं, है ना। जैसे यहाँ पे क्या लिखा था, we find around us hundreds of people who are unable to afford the minimum necessities of life, यानी बहुत से या सैकड़ों लोग ऐसे भी हैं जो हम, जिनको हम अपने आस पड़ोस में देखते हैं, जो अपने जीवन के लिए जो कम से कम उनकी ज़रूरतें हैं वो भी नहीं पूरी कर पाते हैं, वो भी कर, पूरी कर पाने में असमर्थ हो जाते हैं। तो सिंपल सी बात है कि वे गरीब ही तो इसीलिए अपनी दैनिक जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरा नहीं कर पा रहे हैं। तो ये कहाँ पाए जाते हैं, अराउंड अस, अपने आस पड़ोस में भी जो है हम गरीब व्यक्तियों को पा सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया है। सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको एग्जाम में क्या मिलेगा Grammar section में कि राइट एन आर्टिकल और एस्से, या तो आर्टिकल लिखना है लेख, या तो एक एस्से लिखना है निबंध। किस चीज़ पर, on any one of the following topics, निम्नलिखित में से किसी एक टॉपिक पर। तो अब देखो यहाँ पे मैंने टॉपिक कौन कौन से दे रखे हैं। Important, importance of discipline in life, जीवन में अनुशासन का महत्व क्या है, Dowry System, दहेज प्रथा क्या है, और uses and misuses of smartphone या मोबाइल फ़ोन भी इसकी जगह पे आपको मिल सकता है कि किसी मोबाइल फ़ोन या स्मार्टफोन का यूज़ क्या है, उसका मिसयूज़ क्या है, है ना। भाई यूज़ क्या मतलब हो गया सदुपयोग, और मिसयूज़ का मतलब दुरुपयोग। नेक्स्ट क्या है, साइंस, विज्ञान, ये बून है मीन्स वरदान है या कर्स, अभिशाप है। तो ये जो एस्से आपका है, इस एस्से का आ, मैंने चारों एस्से का वीडियो जो है बना रखा है और उन चारों एस्सेस का मैं जो है लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जा कर के उस लिंक को जैसे क्लिक करेंगे आपको ये एस्से मिल जाएंगे। नेक्स्ट इसका जो थर्ड क्वेश्चन आएगा वो देखिए यहाँ पे क्या है, write a letter to the district magistrate complaining against the bad and insanitary condition of the roads in your locality. अब देखो यहाँ पे क्या करा, write a letter to the district magistrate, जिला दंड अधिकारी को एक पत्र लिखना है डीएम के पास, जिसको आप बोलते हैं डीएम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, कंप्लेनिंग शिकायत करते हुए against the bad and insanitary condition, यानी सड़कों की बहुत ही खराब स्थिति है, दयनीय स्थिति है, किसके, इन your locality, तुम्हारे क्षेत्र में जो भी सड़कें हैं उनकी स्थिति बहुत ही ख़राब है, तो उसके खिलाफ शिकायत करनी किससे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से। और जब आप लेटर कंप्लीट कर लेंगे तो लास्ट में आपको नेम अपना बॉयज़ को रोहित राइट करना है, गर्ल्स को शालिनी राइट करना है। ऐसा नहीं कि आप अपना नेम राइट कर देंगे, अगर आप अपना रियल नेम या रोल नंबर राइट करते हैं तो आपके सारे मार्क्स कट कर लिए जाएँगे। इसीलिए जो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में नेम दिया गया हो वही राइट करना है, ध्यान रखना है इस चीज़ का हमेशा आप लोग। तो इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में जो है एक लिंक डाल दूंगा, मैंने उसमें कई, अ, Letters का वीडियो एक बना रखा है, उसमें कई Letters हैं और उसी में आपका ये लेटर भी मिल जाएगा। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, आपको ये लेटर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो हमारा 4 आ रहा है, ये क्या कह रहा है कि do as indicated in the brackets against each of the following sentences. निम्नलिखित वाक्यों के सामने जो ब्रैकेट में यानी कोष्ठक में जो भी चीज़ आपको निर्देशित की जाए, इंडिकेट किया जाए, वैसा ही आपको डू यानी करना है। अब पहले हमको सेंटेंस को पढ़ना पड़ेगा, फिर उसके सामने देखना पड़ेगा कि ब्रैकेट में किस चीज़ के बारे में इंडिकेट किया जा रहा है, वही हमको करना है। अब देखो आपको यहाँ पे एक सेंटेंस दिख पड़-, अ, दिख रहा होगा कि he does not like to tell a lie, वह झूठ बोलना पसंद नहीं करता है। अब ये सेंटेंस देखो आपको पता चल रहा है कि डज not लगा है, मीन्स नेगेटिव है। अब ये कह रहा है इसको अफर्मेटिव बनाओ। हम लोग छोटी क्लासेस में होते हैं तो क्या होता है कि लिखा होता है कि I am honest, मैं ईमानदार हूँ। अब कहा गया इसको नेगेटिव करो तो आप सिंपल सी बात कर देते थे I am not honest, मैं ईमानदार नहीं हूँ। अफर्मेटिव से नेगेटिव हो गया। या लिखा गया था कि I am not honest, मैं ईमानदार नहीं हूँ, फिर कहा गया इसको अफर्मेटिव कर दो, तो आप क्या कर देते थे I am honest, मैं ईमानदार हूँ। तो यहाँ पे क्या होता था कि सेंस बदल जाता था। भाई एक बार बोला गया कि मैं ईमानदार हूँ, अब कहा गया नेगेटिव कर दो, तो आपने क्या किया I am not honest, मैं ईमानदार नहीं हूँ, मीन्स अब बेईमान हूँ, तो सेंस बदल गया। अब यहाँ पे जब आप इंटरमीडिएट में पहुँचते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा अफर्मेटिव से नेगेटिव या नेगेटिव से अफर्मेटिव करना होता है, तो यहाँ पे इसका सिस्टम ये होता है कि सेंस नहीं बदलना चाहिए, सेंटेंस भी नेगेटिव से अफर्मेटिव में आ जाए और सेंस भी ना बदले, ऐसे हमको अफर्मेटिव से नेगेटिव या नेगेटिव से अफर्मेटिव करना होता है। तो चलिए समझते हैं इसको कैसे बनाएंगे। जैसे लिखा कि he does not like to tell a lie, वो झूठ बोलना पसंद नहीं करता है। तो सिंपल सी बात है कि वो सच बोलना पसंद करता है, यही मतलब तो हुआ। तो क्या करेंगे इसको, ही लाइक्स, है ना, वो लाइक करता है मीन्स पसंद करता है, किस चीज़ को, टू, क्या पसंद करता है, ही लाइक्स टू। अब देखो लाई की बात आती है तब टेल का प्रयोग करते हैं, लेकिन जब सच की बात आती है तो स्पीक का प्रयोग करते हैं। तो ही लाइक्स टू, फिर स्पीक, क्या लिखेंगे, स्पीक। अब क्या पसंद करता है, the truth, वो सच बोलना पसंद करता है, ना कि झूठ। तो ये हमारा सेंटेंस नेगेटिव था और नेगेटिव से क्या हो गया, अफर्मेटिव, यानी he likes to speak the truth, यानी टेल को भी चेंज कर देंगे क्योंकि लाई के संग में टेल आएगा, लेकिन जब हम लाई को चेंज करेंगे तो सिंपल सी बात उसके संग की वर्ब भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा जो सेंटेंस आ रहा है I said to him honesty is the best policy. Change into indirect speech, बहुत ही आसान। क्या इसमें पूछा गया देखिए, I said to him, मैंने उससे कहा ईमानदारी ही सर्वोत्तम नीति है। तो ये बात तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट जब पढ़ाया गया था उसमें बताया भी गया था कि जो बातें बिल्कुल करेक्ट होती हैं, मीन्स यूनिवर्सल ट्रूथ होती हैं, उनका सेंटेंस अंदर थोड़ा सा भी चेंज होता ही नहीं है। तो यहाँ पे अंदर आपका कुछ भी चेंज नहीं होगा, बस क्या करना है, सेड टू को टोल्ड कर देना है और इन्वर्टेड कामा के प्लेस पर दैट कर देना है, बस आपका ये सेंटेंस इनडायरेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए हमारा आ रहा है कि the class is too noisy, कक्षा अत्यधिक शोरगुल युक्त है, यानी कक्षा में बहुत ज़्यादा शोर हो रहा है। अब इसमें देखो क्या आपको इंडिकेट किया है, रिमूव एडवर्ब टू, इसमें जो एडवर्ब ये टू आया है इसको तुम्हें रिमूव करना है। और इसको रिमूव करने के लिए मैंने आपको एक वीडियो बना रखा उसमें डाला था, आप उसको सर्च कर लीजिएगा, मिल जाएगा, या वो इसके मैं इसका जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक डाल दूंगा, देख लेना आप। तो उसमें क्या बोला गया था कि जब केवल एडवर्ब वाला टू आता है और कंजंक्शन वाला टू यानी ये नहीं आता है, तो उस टू को हटाने के लिए या तो हम एक्सट्रीमली का यूज़ करते हैं, किस चीज़ का, एक्सट्रीमली, और अगर हम एक्सट्रीमली का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो हम यूज़ कर सकते हैं बियॉन्ड the proper limit, है ना, किसका, बियॉन्ड the proper limit. लेकिन अगर एक्सट्रीमली यूज़ करते हैं तो सेम इसी प्लेस पर एक्सट्रीमली हो जाएगा टू के प्लेस पे। लेकिन अगर हम बियॉन्ड the proper limit का यूज़ कर रहे हैं तो नॉइजी को पहले ले आएंगे और बियॉन्ड the proper limit को बाद में ले जाएंगे। तो सिंपल सी बात समझ में आ गया होगा आपको। The class is too noisy लिखा है तो the class is extremely noisy, ये हमारा चेंज हो जाएगा ऐसे सेंटेंस। लेकिन अगर हम चाहें कि इसको टू की जगह पे एक्सट्रीमली ना लगाएं तो क्या कर सकते हैं, the class is noisy beyond the proper limit, क्या हो जाएगा, बियॉन्ड the proper limit. चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं क्या है। No other boy in the class was so tall as Rahul, means कक्षा में कोई दूसरा लड़का उतना लंबा था ही नहीं जितना कि राहुल। अब देखो यहाँ पे मैंने आपको डिग्री वाला जब वीडियो डाला था बना के तो उसमें बताया था कि सो और एज के बीच में या एज और एज के बीच में जहाँ भी एडजेक्टिव दे दिया जाए समझ लो वो पॉजिटिव डिग्री है। अब ये कह रहा है कि change into superlative degree, यानी सुपरलेटिव में बनाना है। तो पॉजिटिव से सुपरलेटिव में ले जाने के लिए क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, राहुल। सबसे पहले आपको क्या लिख लेना है, राहुल आपको राइट कर लेना है। फिर उसके बाद क्या करना है, अब राहुल आपका हो गया सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद देखो टेंस हमारा किस टेंस में है, सेंटेंस पास्ट टेंस में है। तो हम राहुल के बाद हेल्पिंग वर्ब क्या लगा लेंगे, वाज। तो हो जाएगा राहुल वाज। अब सुपरलेटिव हमको फॉर्म लगानी है तो टाल की सुपरलेटिव फॉर्म होती है टालेस्ट, लेकिन जब भी सुपरलेटिव फॉर्म लगाते हैं तो उसके पहले यूज़ करते हैं द। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, द फिर टालेस्ट।
ठीक है, क्या हो जाएगा? टॉलेस्ट। तो ये हो जाएगा राहुल वाज द टॉलेस्ट. फिर बचा क्या है, जो हमारा सब्जेक्ट था उसको हम लास्ट में ऑब्जेक्ट बना देते हैं। तो क्या हो जाएगा, Rahul was the tallest boy in the class. तो ये नो अदर भी हट जाएगा, है ना, एज और सो ये दोनों चीज़ें भी हट जाएंगी क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री में इनका यूज़ नहीं होता है, सिर्फ पॉजिटिव डिग्री में इनका यूज़ होता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्थ का ही एक और ऑप्शन दिया गया है फाइव नंबर। इसमें कह रहा है करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। ये जो नीचे सेंटेंस आपको दो दिए गए हैं ये वाले, ये दोनों सेंटेंस आपके गलत हैं। अब इसमें क्या मिस्टेक है, क्या गलत है, वही आपको करेक्ट करना है। जैसे लिखा गया कि the light travels faster than the sound, यानी जो लाइट है प्रकाश, उसकी जो ट्रेवल है मीन्स यात्रा कह लीजिए या इसको कह लीजिए कि चाल है, वो फास्टर होती है, अधिक तेज किससे, then the sound, ध्वनि से। तो अब आपको जब भी सिंटैक्स पढ़ाया गया होगा फाइंडिंग एरर्स, तो उसमें बताया गया होगा कि जो बातें बिल्कुल सत्य होती हैं, यूनिवर्सल ट्रुथ होती हैं, उनमें नाउन के पहले द का यूज़ नहीं होता है। तो अब यहाँ पे एक नाउन तो है लाइट और एक नाउन कौन है, साउंड। तो ये बात तो सत्य है कि लाइट जो होती है यानी प्रकाश जो होता है उसकी गति ध्वनि की गति से काफ़ी तेज होती है, ये बात सत्य है। तो यहाँ पर भी the use नहीं होगा, यहाँ पर भी the use नहीं होगा, सिर्फ इतना हो जाएगा light travels faster than sound. Next आपका क्या है, English is the language of English. English अंग्रेजों की भाषा है। तो अब देखो यहाँ पे इंग्लिश एक तो ये हो गई हमारी लैंग्वेज यानी भाषा वाली इंग्लिश, तो इस नाउन के पहले तो कोई the use होगा ही नहीं क्योंकि किसी लैंग्वेज से पहले द का यूज़ नहीं होता है। लेकिन जो ये वाला इंग्लिश आया है, ये इंग्लिश का मतलब है अंग्रेज लोग, अंग्रेज लोग यानी अंग्रेज लोगों की एक क्या है, जाति है, कॉमन नाउन है, और कॉमन नाउन के पहले द का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे इंग्लिश से पहले द का यूज़ हो जाएगा। इंग्लिश is the, है ना, लैंग्वेज के पहले भी क्या लगेगा, the. English is the language of the English, यानी एक लैंग्वेज से पहले द और एक इंग्लिश से पहले द, यानी दो जगह पे द लग जाएगा, आपका सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट अब देखिए हमारे कुछ यहाँ पे वर्ड्स दिए गए हैं जिससे आपको सिनोनिम करना है, पर्यायवाची जिसको आप हिंदी में बोलते हो। तो यहाँ पे एक लिया गया है एप्ट। एप्ट को वैसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, कुशल। क्या बोलते हैं, कुशल। तो अब कुशल का मतलब आपको पता है कि इसका दूसरा जो सिनोनिम होगा वो क्या हो जाएगा, एक्सपर्ट। क्या हो जाएगा, एक्सपर्ट। कहते हैं ना कि तुम इस काम में बड़े कुशल हो यानी एक्सपर्ट हो, तो ये एक्सपर्ट हम इसका सिनोनिम कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्या देखिए, इनफ। इनफ का मतलब हिंदी में क्या होता है? पर्याप्त। क्या होता है? पर्याप्त। किसी चीज़ की पर्याप्त मात्रा, उसको हम क्या बोलते हैं? इनफ। तो अब ये जब पर्याप्त है तो अब हमको दूसरा वर्ड ढूंढना है जिसका मतलब क्या होना चाहिए? पर्याप्त होना चाहिए। तो आपने जब मोबाइल फ़ोन यूज़ किया होगा कभी, क्या क्या बताता है कि आपके मोबाइल में बैलेंस पर्याप्त नहीं है। तो पर्याप्त नहीं है, सफिशियंट का मतलब पर्याप्त और इनसफिशियंट का मतलब अपर्याप्त। इन कहते हैं ना, you have insufficient balance. Insufficient balance मतलब अपर्याप्त, लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है? इनफ, पर्याप्त। तो आपको सिर्फ सफिशियंट लिख देना है, S U double F I C I E N T, sufficient का मतलब पर्याप्त। तो ये हमारा सिनोनिम हो जाएंगे दोनों के। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन आ रहा है इसमें क्या कह रहा है देखिए, किल और फाइनल, इन दोनों का एंटोनिम लिखना है। एंटोनिम का मतलब क्या है? विलोम। विलोम मतलब जानते हैं आप सभी लोग, उल्टा। तो किल का मतलब होता है मारना, किसी चीज़ को किल मीन्स जान से मार देना, और इसका उल्टा क्या हो जाएगा? बचाना, भाई किसी की जान बचाना। तो बचाना क्या होता है? सेव। क्या होता है? किसी को सुरक्षित करना यानी बचाना, या इसी को हम कह सकते हैं प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन का मतलब भी क्या होता है? सुरक्षा या किसी की जान बचाना। तो ये हमारा प्रोटेक्शन या सेव इसका एंटोनिम हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। अगला है फाइनल। फाइनल का मतलब होता है अंतिम, तो इसका उल्टा हो जाएगा प्रारंभिक। तो प्रारंभिक का मतलब initial, I N I T I A L, initial. Initial का मतलब प्रारंभिक, शुरुआती, या प्राइमरी भी इसको हम लिख सकते हैं, प्राथमिक या प्रारंभिक, ठीक है। अब देखिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि use the following words in your own sentences to bring out the differences in their meaning. यानी इन जो वर्ड दिए गए हैं डोज और डोज, इनका अपने सेंटेंस में ओन वर्ड, ओन सेंटेंसेस, अपने सेंटेंस में यूज़ करना है, और इसलिए यूज़ करना है जिससे कि इनका डिफरेंस जो है किस चीज़ का, मीनिंग का, अर्थ का, वो क्लियर हो जाए। वैसे इसको भी डोज पढ़ते हैं, इसको भी डोज पढ़ते हैं, लेकिन डोज में अंतर क्या है? तो ना ए डोज होता है एक जिसने, जिसको आपने पढ़ा होगा खुराक, है ना, क्या कहते हैं कि इसका खाने का डोज बहुत ज़्यादा है या दवाई का डोज बहुत ज़्यादा है, तो ये तो हो गया खुराक। लेकिन ये डोज क्या होता है, आप क्या होता है कभी-कभी दिन में जाड़े के मौसम में जब क्या होता है धूप अच्छी निकल आती तो बैठे-बैठे ऊँघने लगते हैं, ऊँघाई लगने लगती है, तो ये ऊँघना होता है डोज, झपकी लेना यानी ऊँघाई आना। तो अब यहाँ पे हमको दोनों वर्ड के अर्थ पता चल चुके हैं, अब हम सेंटेंस क्लियर कर सकते हैं। जैसे कहा गया डोज, तो हम इसका सेंटेंस क्या कर सकते हैं, the single dose of this medicine will end your pain. The single dose of this medicine Will end your pain. तो ये हमारा डोज उसमें आ जाएगा, एक ही डोज, एक ही खुराक में जो है दवाई तुम्हारे पेन को यानी दर्द को अंत कर देगी, समाप्त कर देगी। अब ये डोज, डोज का मतलब ऊँघना, जैसे कहा जाए कि do not doze in the class, कक्षा में ऊँघना नहीं चाहिए, कक्षा में मत ऊँघिए या मत झपकी लीजिए, do not doze in the class. तो ये हमारा सेंटेंस दोनों हो जाएगा। अब अगला कह रहा है कि substitute one word for given expression, यानी जो नीचे एक्सप्रेशन जो वर्ड सेंटेंस दिए गए हैं इनका एक वर्ड में आंसर देना, इसको आप बोलते हैं ना one word substitution, substitute one word, यानी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। अब यहाँ पे पहले हमको सेंटेंस को अच्छे से पढ़ लेना है, उसके बाद में हमको आंसर देना है। तो सेंटेंस पहला क्या कह रहा है, which we can see through, which जिसे, वी कैन सी हम देख सकते हैं, थ्रो मतलब आर पार, जिसके हम आर पार देख सकते हैं। भाई कोई शीशा लगा हुआ है उसके हम आर पार देख सकते हैं, इधर से उधर देख सकते हैं कि उधर क्या हो रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, पारदर्शी। और इसको हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट। क्या बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट, यानी जिसको हम पारदर्शी बोलते हैं। तो ये हमारा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, पारदर्शी। नेक्स्ट जैसे कहा जाए one who is present everywhere, एक ऐसा व्यक्ति जो हर जगह प्रेजेंट है या ऐसा वह जो हर जगह उपस्थित हो। अब एक समय पर हर जगह जो प्रेजेंट हो उसको क्या बोलते हैं, सर्वव्यापी। और सर्वव्यापी की इंग्लिश क्या होती है, ओमनी प्रेजेंट। क्या होता है, omnipresent, O M N I P R E S E N T, omnipresent. इसको क्या बोलेंगे, सर्वव्यापी। ऐसे अगर कहा जाए कि वन हू नोज एवरीथिंग, जो हर चीज़ जानता हो, तो ओमनीसाइंट, जो हर चीज़ जानता हो। Next, use two of the following idioms और phrases in your own sentences to bring out their meaning. अब इसमें करा है कि ये जो आपको आइडम दिए गए हैं या फ्रेजेस दिए गए हैं, इनको अपने सेंटेंस में यूज करना है जिससे कि इनका सेंस, जो इनका अर्थ है, जो इनका भाव है, वो क्लियर हो जाए। तो जैसे कहा गया a lame excuse, a lame excuse. Lame excuse का मतलब होता है झूठा बहाना बताना, है ना। तो अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे भाई, पहले इसको हमको मीन्स लिखना है, इसका मीनिंग क्या है। तो इसका मीनिंग होता है फॉल्स एक्सप्लेनेशन। क्या होता है, फॉल्स एक्सप्लेनेशन, यानी झूठा बहाना। अब इसको हम सेंटेंस बनाएंगे, क्या हो जाएगा कि Sohan gave a lame excuse for his absence in the class. अगला क्या है, to kill two birds with one stone, यानी एक पत्थर से दो चिड़ियों को मारना। लेकिन इसका सेंस कुछ और होता है। सेंस इसका ये होता है कि एक पंथ दो काज या एक तीर से दो शिकार, ये इसका अर्थ होता है। अब फॉर एग्जांपल जैसे हम गए बाज़ार को, लेनी थी सब्जी और सब्जी के संग में हमने दाल भी खरीद लिया, या बाज़ार से वापस लौटे तो रास्ते में हमारे मित्र का घर पड़ता था, उस, उससे ही मुलाकात हो गई। ये क्या हो गया, एक पंथ दो काज। जैसे इसको लिखेंगे कि I went to market to buy vegetables, there I met my friend, वहाँ मैंने अपने मित्र से मिल लिया। It will be to bird, to kill two birds with one stone, इसका मतलब हो गया कि एक तीर से दो शिकार, बाजार गए थे, मित्र से भी मिल लिया, दोनों काम हो गए। अगला है ब्रेकअप। यहाँ पे ब्रेकअप आ गया, इसको सॉरी ब्रेकअप करना था आपको, बी आर है ना, B R E A K breakup है ना, ब्रेकअप। इस ब्रेकअप का मतलब होता है किसी रिश्ते को या किसी संबंध को तोड़ना, टर्मिनेट करना। क्या होता है? T E R M I N A T E, terminate का मतलब किसी संबंध को तोड़ना, या आप चाहें तो टर्मिनेट ना लिखना चाहें तो भी इसको आप इसको लिख सकते हैं ब्रैकेट में आगे एंड, समाप्त करना, किसी भी रिश्ते को समाप्त करना, क्या हो जाएगा? ब्रेकअप। तो अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे, जैसे कहा जाए I want to break up this relation here, मैं इसी रिश्ते को यहीं समाप्त करना चाहती हूँ या चाहता हूँ। पुट ऑन का मतलब होता है वियर, वियर मतलब पहनना, कपड़े पहने जाते हैं तो पुट ऑन कहते हैं। पुट ऑन सिंपल क्लॉथ, मैं साधारण कपड़े पहनता हूँ तो पुट ऑन पहनना। अब इसको हम जब सेंटेंस में यूज करेंगे तो हो जाएगा कि he puts on simple clothes, है ना, he puts on simple clothes, वह साधारण कपड़े पहनता है। तो स्टूडेंट्स ये तो हमारे यहाँ तक के Grammar section के सारे क्वेश्चंस हो गए। अब इसी में एक और चीज़ आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन में कि translate the following into English, निम्नलिखित को अंग्रेजी में है ना ट्रांसलेट कीजिए, अनुवाद कीजिए। तो एक स्टोरी आपको दे रखी है, इसको ट्रांसलेट करना है। क्या है कि भारत एक महान देश है, लगभग पचहत्तर प्रतिशत भारतीय जनसंख्या का व्यवसाय कृषि है। हमारे देश में कृषि का विकास बहुत धीमा है। कृषि की उन्नति ही भारत की उन्नति है। अतः सरकार को कृषि की उन्नति के लिए किसानों को मदद देनी चाहिए। किसान हमारे समाज के लिए रीढ़ की हड्डी के समान है, उनके बिना हमारे जीवन की कल्पना भी असंभव है। तो ये पूरी कहानी है। अब हमें इसे क्या करना है, ट्रांसलेट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका ट्रांसलेशन। कैसे कैसे ट्रांसलेट करते हैं चलिए देख लेते हैं क्या है। तो पहला सेंटेंस क्या है कि भारत एक महान देश है। तो क्या लिखेंगे, भारत यानी इंडिया है सिंगुलर नंबर, तो इज़ अ ग्रेट, ग्रेट मतलब महान, कंट्री मतलब देश, भारत एक महान देश है। फिर कह रहा है कि लगभग पचहत्तर प्रतिशत भारतीय जनसंख्या का व्यवसाय कृषि है। तो about seventy five percent Indian populations occupation, लगभग पचहत्तर प्रतिशत भारतीय जनसंख्या का ऑक्यूपेशन जो है, व्यवसाय क्या है, इज़ एग्रीकल्चर, कृषि है। आप चाहें तो फार्मिंग भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। नेक्स्ट आपका इसमें सेंटेंस क्या कह रहा है कि हमारे देश में कृषि का विकास बहुत धीमा है। तो क्या हो जाएगा? द डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, यानी डेवलपमेंट विकास, एग्रीकल्चर कृषि का, इन आवर कंट्री हमारे देश में, हमारे देश में कृषि का विकास इज वेरी स्लो, बहुत ही धीमा है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है? कृषि की उन्नति ही भारत की उन्नति है। तो द प्रोग्रेस ऑफ एग्रीकल्चर यानी कृषि की उन्नति, इज माने है प्रोग्रेस ऑफ किस चीज़ की? इंडिया। तो कृषि की उन्नति ही भारत की उन्नति है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या कह रहा है? अतः सरकार को कृषि की उन्नति के लिए किसानों को मदद देनी चाहिए। तो so the government should give support to the farmers for the progress of agriculture. So अतः गवर्नमेंट सरकार को, शुड मीन्स चाहिए, गिव सपोर्ट मदद देनी चाहिए, टू द फार्मर्स किसानों को, किस चीज़ के लिए? फॉर द प्रोग्रेस उन्नति के लिए, ऑफ एग्रीकल्चर कृषि की। अतः किसानों की उन्नति के लिए या कृषि की उन्नति के लिए किसानों को मदद देनी चाहिए, किसको? गवर्नमेंट को। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है? किसान हमारे समाज के लिए रीढ़ की हड्डी हैं या रीढ़ की हड्डी के समान हैं। तो अब यहाँ पे देखो क्या बोला जाए है कि the farmers are the backbone of our society. जो फार्मर्स हैं, किसान हैं, क्या हैं? बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी हैं, ऑफ आवर सोसाइटी हमारे समाज के लिए। ये हमारे समाज के लिए रीढ़ की हड्डी के समान। अगर किसान ना हो तो इंसान क्या खा लेगा, अनाज कौन उगाएगा? उनके बिना हमारे जीवन की कल्पना भी असंभव है। यानी किसानों के बिना हमारे जीवन की जो कल्पना है, विचार है, सोच है, सोच भी नहीं सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते। तो विदाउट देम, उनके बिना, even the imagination of our life, हमारे जीवन की जो इमेजिनेशन है, कल्पना है, ये भी इम्पॉसिबल है, असंभव है। तो स्टूडेंट्स ये तो हमारी स्टोरी हो गई, स्टोरी भी कंप्लीट हो चुकी है और हमारा पूरा क्वेश्चन पेपर Grammar सेक्शन का सॉल्व हो चुका है। अगर कोई प्रॉब्लम फिर भी आपको रहती है तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, बताऊंगा, ऐसी बात नहीं है। शेष आपके ये चीज़ें जो बची हैं अभी, एसे वगैरह, आर्टिकल वगैरह, है ना, इनका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, उससे आप इनको जो है देख सकते हैं, इनके सारे आंसर्स आपको उसमें मिल जाएंगे। Okay students, thank you, thanks for watching this video. आप लोग इसको अच्छे से तैयार कर लेना, एग्ज़ाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इससे। Thank you.